Hello dear students, welcome to my channel Education Simplified by OCDC. This is Vinod Kumar Garg. So अगर आप भी जवाहर navodaya विद्यालय 2022 की रिक्रूटमेंट में एमटीएस यानी कि multitasking staff या फिर lab attendant या किसी और एग्ज़ाम के लिए प्रेपरेशन करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो में आपके लिए कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ regarding the multitasking staff exam as well as for lab attendant. और अगर आप कंप्लीट नोट्स परचेज़ करना चाहते हो तो उसके लिए आपको nine eight seven six three seven one seven double eight पर संपर्क करना है और अपनी नॉमिनल फ़ीस देकर आप अपना नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। ये नोट्स जो हैं आपको वीडियो फॉर्मेट और पीडीएफ फॉर्मेट दोनों में मिल जाएंगे। सो शुरू करते हैं question number one. Question number one हमारा है number of basic SI units is, कि जो स्टैंडर्ड इंटरनेशनल यूनिट्स होते हैं उनका नंबर क्या है, वो कितने यूनिट्स होते हैं बेसिक। ओके, तो ऑप्शन आपके पास चार, छः, पाँच या फिर सात। ठीक है जी। तो हिंदी में अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन को ऐसे पूछते हैं कि मानक अंतर्राष्ट्रीय इकाइयाँ कितनी हैं, तो ऑप्शन हो गए चार, छः, पाँच और सात, तो आंसर आएगा इसका सात। ठीक है जी, जो बेसिक एसआई यूनिट्स हैं वो सात होती हैं और इनसे जो डिराइव होते हैं यूनिट्स वो होते हैं ट्वेंटी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the unit of measurement of the thickness of ozone layer. जो ओजोन लेयर होती है एटमॉस्फेयर के स्ट्रेटोस्फीयर में, तो उसकी थिकनेस को मापने के लिए जो यूनिट होता है, जो इकाई होती है, वो क्या होती है। ऑप्शन है डेसिबल, हर्ट्स, टेस्ला या डॉबसन यूनिट्स। तो आंसर आएगा Dobson unit. Question number three, in SI unit what is the meaning of SI. जो एसआई यूनिट होते हैं, ठीक है, जो, अ, अंतर्राष्ट्रीय तौर पे मतलब प्रमाणित होते हैं जो इकाइयाँ, ठीक है, अ, किसी भी साइंटिफिक सब्जेक्ट में, साइंस सब्जेक्ट्स में, तो इसमें एसआई का फुल फॉर्म क्या है ये आपने बताना है। ऑप्शन है specific international, standard international, system international या फिर standard index. Okay, specific international को बोलते हैं विशिष्ट अंतर्राष्ट्रीय, स्टैंडर्ड इंटरनेशनल को बोलते हैं मानक अंतर्राष्ट्रीय, सिस्टम इंटरनेशनल को बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली, स्टैंडर्ड इंडेक्स को बोलते हैं मानक अनुक्रमणिका। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा सिस्टम इंटरनेशनल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली। क्वेश्चन नंबर चार, water based liquids can be described as acid, base और न्यूट्रल। ठीक है, जो वाटर बेस्ड तरल पदार्थ होते हैं वो या तो अम्लीय होते हैं यानी कि एसिडिक होते हैं, या फिर क्षारीय होते हैं यानी कि बेसिक होते हैं, या फिर न्यूट्रल। ओके, तो एसिड हम बोलते हैं जिसका पीएच लेवल सात से कम हो, न्यूट्रल होता है जिसका पीएच सात हो, और बेसिक होते हैं जिसका पीएच सात से ज़्यादा हो, चौदह तक। ओके, तो इसमें हमने बताना है क्वेश्चन में कि what is the pH of milk. Milk को पीएच के बेस पे हम कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं। ऑप्शन है बेसिक, न्यूट्रल, स्लाइटली बेसिक या स्लाइटली एसिडिक। तो इसका आंसर आएगा slightly acidic, option C. Question number पाँच, in a solution of salt water salt is, यानी कि नमक और पानी के घोल में जो नमक है वो क्या है? वो एक सॉल्यूट है या फिर सॉल्वेंट है या फिर कोलोइड है या सॉल है। ओके, तो सॉल्यूट होता है घुला हुआ पदार्थ, सॉल्वेंट होता है द्रवक जिसके अंदर किसी चीज़ को घोलते हैं। ओके, कोलोइड को कोलोइड ही बोलते हैं हिंदी में, और सॉल का मतलब उपद्रव, उद्रव। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा सॉल्यूट। जो चीज़ घुली होती है कम मात्रा में होती है वो सॉल्यूट होती है, और जिसमें घोला जाता है वो ज़्यादा मात्रा में होती है उसको सॉल्वेंट बोलते हैं। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स है where in the body is most of iron located, कि मानवीय शरीर के अंदर लोह तत्व जो होता है, जो लोहा होता है, वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाया जाता है। ओके, तो पहला ऑप्शन है हमारे पास ब्रेन, दिमाग, दूसरी ऑप्शन है स्किन, त्वचा, तीसरी ऑप्शन है बोन यानी कि हड्डी, चौथी ऑप्शन है ब्लड यानी कि रक्त। तो सही आंसर आएगा ब्लड यानी कि रक्त। रक्त के अंदर लोह तत्व पाया जाता है यानी कि आयरन पाया जाता है। ठीक है, क्योंकि ब्लड का जो कलर होता है वो रेड होता है ड्यू टू हीमोग्लोबिन, एक पिगमेंट होता है, तो हीमोग्लोबिन के अंदर लोह तत्व होता है सेंटर में यानी कि आयरन। क्वेश्चन नंबर सात, electric bulb filament is made up of, जो विद्युत यानी कि बिजली बल्ब होता है उसके अंदर लगने वाला फिलामेंट किस चीज़ का बना होता है। ऑप्शन है कॉपर यानी कि तांबा बोलते हैं इसको, एल्यूमिनियम, तीसरी ऑप्शन है लेड और चौथी ऑप्शन है टंगस्टन। तो इसका सही आंसर आएगा टंगस्टन। जो बल्ब के अंदर लगा हुआ फिलामेंट होता है जिसके कारण बल्ब ग्लो करता है, चलता है, तो उसको टंगस्टन बोलते हैं। टंगस्टन का बना होता है वो filament. Question number eight, in chlorophyll a naturally occurring compound central metal is, कि जो क्लोरोफिल होता है ये प्लांट्स के जो ग्रीन पार्ट्स होते हैं जैसे कि पत्ते, उनके अंदर पाया जाने वाला एक केमिकल है, एक पिगमेंट होता है ये, ठीक है, जिसके कारण जो प्लांट होते हैं वो अपना खाना बनाने में सक्षम होते हैं। तो उस क्लोरोफिल में जो सेंट्रल केंद्र में जो एटम होता है मेटल का, जो मेटल का एलिमेंट है मतलब, तो उसको क्या बोलते हैं? ओके, तो ऑप्शन है कैल्शियम, दूसरी ऑप्शन है आयरन, तीसरी ऑप्शन है मैग्नीशियम, चौथी ऑप्शन है नन ऑफ दीज। तो इसका आंसर आएगा मैग्नीशियम। क्लोरोफिल के सेंटर में मैग्नीशियम होता है। Question number nine, which of the gas is not known as green house gas? मतलब निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ऑप्शन है मीथेन, इसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर, फिर है nitrous oxide N two O होता है इसका फॉर्मूला, फिर है हाइड्रोजन, देन कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू। तो इसका सही आंसर आएगा hydrogen. Hydrogen green house gas नहीं है। अब आपको पता होना चाहिए ग्रीन हाउस गैस होती क्या है। ये जो सी ओ टू है, मीथेन है या फिर नाइट्रस ऑक्साइड है, और इसके अलावा वाटर वेपर भी होते हैं, वो ग्रीन हाउस गैस का काम करते हैं। वो हमारे एनवायरनमेंट में जो लाइट की रेज आती हैं, सन रेज आती हैं, उनको ट्रैप कर लेते हैं, जिसके कारण अर्थ का जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो ग्लोबल तापमान जो होता है वो मतलब बढ़ जाता है, ठीक है। तो उसके कारण ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ने से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग होने से फ्लड्स आते हैं। तो ये सारा जो इफेक्ट है इसको ग्रीन हाउस इफेक्ट बोलते हैं। और जो ये ग्लोबल ग्रीन हाउस इफेक्ट है ये एक नेचुरली अकरिंग फिनोमिनन है, मतलब ये कुदरती प्रक्रिया है और इसको कम किया जा सकता है अगर हम इंडिविजुअल लेवल के ऊपर एफर्ट्स करें तो। नेक्स्ट आता है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, the hardest substance available on the earth is, मतलब धरती की सतह के ऊपर सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? ऑप्शन है गोल्ड यानी कि सोना, डायमंड हीरा, आयरन लोह तत्व या फिर प्लेटिनम। तो इसका सही आंसर आएगा डायमंड। डायमंड यानी कि हीरा जो होता है वो सबसे कठोर पदार्थ है जो धरती की सतह के ऊपर पाया जाता है। सो ये थे दस बहुत ही important questions regarding your M T S as well as lab attendant exam. So उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। तो कंप्लीट नोट लेने, नोट्स खरीदने के लिए आप nine eight seven six three seven one seven double eight पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching.